Hello and welcome to my YouTube channel और आप हैं Husain Sir के साथ। गाइज ये हमारी Photoshop की ट्रेनिंग सीरीज चल रही है और आज हम पढ़ने वाले हैं Photoshop का File Menu. गाइज देखते हैं आज हम File Menu को कहाँ तक कवर करते हैं, उसके जितने ऑप्शन हैं वो सारे के सारे कवर करने की कोशिश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। Welcome back. तो गाइस देखिए हमने Photoshop खोला हुआ है और देखिए यहाँ पर ये फोटो भी खोल के रखा हुआ है नेचर का, जो बहुत ब्यूटीफुल है। तो चलिए गाइस आज हम बात करेंगे File Menu की। तो File Menu में सबसे पहले देखो यहाँ पर आपको मिलता है New. जब हम New करते हैं तो New करने का मतलब है हमें कोई New डॉक्यूमेंट बनाना है, यानी New फाइल बनानी है, और इसका शॉर्टकट है कंट्रोल एन। आप कंट्रोल एन दबाकर भी इसको क्रिएट कर सकते हैं New फाइल, और यहाँ पर क्लिक करके भी New फाइल क्रिएट कर सकते हैं। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन आपको ज़्यादा इसमें सोचने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपने क्या सोचना है, आपने ये सोचना है कि आप अपनी फ़ाइल किस पर्पज़ के लिए बना रहे हैं, मतलब उसका मीडियम क्या है। आप मोबाइल के लिए बना रहे हैं, आप प्रिंटिंग के लिए बना रहे हैं, या आप वेबसाइट के लिए बना रहे हैं, या फिर फिल्म के लिए बना रहे हैं, किसके लिए बना रहे हैं। जो भी चीज़ आप बनाना चाहते हैं सिर्फ यहाँ पर बने बनाए प्रीसेट है उस पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे आप मोबाइल के लिए बनाना चाहते हैं तो मोबाइल का क्या साइज़ है वो यहाँ पर साइज़ मिल जाएंगे सारे आपको। वेबसाइट के लिए बनाना चाहते हैं तो वेबसाइट का क्या साइज़ है वो सब यहाँ पर मिल जाएंगे। अगर आप प्रिंटिंग के लिए कुछ करना चाहते हैं तो प्रिंटिंग के साइज़ मिल जाएंगे। अगर आप फोटो बनाना चाहते हैं तो फोटो के साइज़ मिल जाएंगे। सिर्फ आपने ध्यान रखना है कि आपको किस पर्पज़ के लिए अपनी फाइल क्रिएट करनी है, बस वो ले लीजिए और आप क्रिएट कर दीजिए, क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैं अभी इसको Close कर रहा हूँ क्योंकि मुझे अभी नई फाइल नहीं चाहिए। ठीक है, मैंने इसको Close कर दिया। अब हम देखते हैं फाइल का अगला ऑप्शन। तो अब दूसरा ऑप्शन है Open. अगर आप Open करना चाहते हैं कोई फाइल तो आप कंट्रोल ओ भी दबा सकते हैं और यहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं। अगर आप इससे क्लिक करेंगे तो ये आपका उस फोल्डर में पहुंच जाएगा जिस फोल्डर से आपने इससे पहले File Open की होगी। अगर आप दूसरे फोल्डर में जाना चाहते हैं तो यहाँ से सर्च करके किसी भी दूसरे फोल्डर में जा सकते हैं। जैसे कि मैं हिल स्टेशन वाले फोल्डर में जाना चाहता हूँ, मैंने क्लिक किया तो ये बहुत सारे हिल स्टेशंस की फोटोज़ आ गई। ठीक है, अब आप किसी भी फोटो पे क्लिक करके ऐसे और Open कर सकते हैं, वो फाइल यहाँ पर Open हो जाएगी। ठीक है, ऐसे ही आप फिर से Open करें। Open करने के बाद आप दूसरे किसी फोल्डर में जाना चाहते हैं, जैसे मैं File Menu के फोल्डर में जाना चाहता हूँ, यहाँ से आप किसी पे क्लिक कर कर भी Open कर सकते हैं तो File Open हो जाएगी। अभी जो मैंने ये दो File Open की हैं ये फोटो फाइल हैं जिनका फॉर्मेट है जेपीजी। अब हम देखते हैं किन किन फॉर्मेट को यहाँ पर Open कर सकते हैं। तो चलिए हम फिर से Open करते हैं और Open करने के बाद देखो यहाँ पर आपको मिलेगा ऑल फॉर्मेट लिखा है यहाँ पर। अब यहाँ पर जाइए, बहुत सारे यहाँ पर फॉर्मेट्स Open कर सकते हैं। देखो कितने सारे फॉर्मेट्स हैं। तो यहाँ पर ऑल फॉर्मेट है, आपकी जो फॉर्मेट की यहाँ फाइल होगी वो आपकी Open हो जाएगी, लेकिन वो इस इन फॉर्मेट्स में से कोई ना कोई एक फॉर्मेट की फाइल होनी चाहिए, इससे अलग की ना हो, बस तभी Open होगी। बात समझ गए। और अब हम अगला ऑप्शन देखते हैं। चलिए फाइल में चलते हैं और देखिए यहाँ पर देखते हैं Browse in Bridge. जैसे हम Browse in Bridge पे क्लिक करते हैं तो देखो ये जो है ये एक एडोब का सॉफ्टवेयर है जो फाइलों को सर्च करना यानी ब्राउज करने के काम में आता है। जिस भी फोल्डर में आप जाना चाहें यहाँ से फोल्डर आप ले सकते हैं, कोई भी फोल्डर में जा सकते हैं, जैसे दिस पीसी में जाना चाहें, डी ड्राइव में जाना चाहें, आप यहाँ से जो भी उसमें जाना चाहें, देखो यहाँ पर वॉलपेपर है, वॉलपेपर में जाना चाहें, हिल स्टेशन में जाना चाहें, और आप इस पर क्लिक करके, इस पर यहाँ पर क्लिक करके ड्रैग करके यहाँ छोड़ सकते हैं। जैसे ही आप छोड़ेंगे तो देखो ये फाइल यहाँ पर खुल जाएगी। ठीक है, इस तरह से आप कोई भी फाइल सर्च कर सकते हैं, ब्राउज कर सकते हैं Bridge से। ठीक है, चलो मैं इसको Close कर देता हूं। अब हम आगे देखते हैं। तो चलिए फाइल में क्लिक करते हैं और अब की बार देखते हैं। देखो अब की बार है Open As. अब देखो यहाँ पर तो लिखा है Open As और इसके ऊपर लिखा है देखो Open. Open और Open As में देखो क्या फर्क है। जब हम Open कर रहे थे तो कोई भी फॉर्मेट यानी ऑल फॉर्मेट करने के बाद हम Open कर लेते थे, लेकिन Open As में क्या होगा, देखो Open As जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर देखो फॉर्मेट बताने पड़ेंगे आप किस फॉर्मेट की file Open करना चाहते हैं। जैसे मैं Photoshop की file Open करना चाहता हूँ तो अगर मैं Photoshop, ये यहाँ पर क्लिक है Photoshop. एक बात और देखो, यहाँ पर ऑल फॉर्मेट नहीं होता कहीं पर भी, यहाँ पर आपको बताना पड़ेगा आपकी किस फॉर्मेट की फाइल है आपकी और खोलना चाहते हैं। जैसे Photoshop की फाइल आप खोलना चाहते हैं और ये है जेपीजी, अगर आप इस पर डबल क्लिक करके ऐसे खोलना चाहेंगे तो ये मना कर देगा कि could not Open ये waterfall JPEG because it is not a valid Photoshop document, ये Photoshop का डॉक्यूमेंट नहीं है। ठीक है, अब अगर आप जेपीजी फाइल खोलना चाहते हैं Open As में तो फिर आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा कि मुझे जेपीजी फाइल खोलनी है। तो देखो यहाँ पर आपको जेपीजी ढूंढनी पड़ेगी, जेपीईजी देखो ये आ गया जेपीईजी, और इसके बाद आप वाटरफॉल खोलेंगे तो ये देखो खुल जाएगा। बात समझे? तो यहाँ पर आपको बताना पड़ता है कि किस फॉर्मेट की फाइल है, तभी आप Open कर पाते हैं। ठीक है, तो इसको मैं Close कर रहा हूँ। अब हम आगे देखते हैं, चलिए फाइल में चलते हैं। और अब देखो यहाँ पर है Open As Smart Object. अब देखो Open जैसी हम फाइल कर रहे थे, कोई भी फाइल जब हम Open कर रहे थे, मान लीजिए मैंने यहाँ से file Open की, कोई भी नेचर की फाइल, ये तो Open ही है। चलिए मैं दूसरी file Open करता हूँ। आ, देखो यहाँ से वाटरफॉल की मैंने file Open कर ली। तो जैसे ही मैं file Open करता हूँ देखो यहाँ पर बैकग्राउंड लेयर बन के आती है और इस लेयर को आप डबल क्लिक करके खोल भी सकते हैं। ठीक है, लेयर बना सकते हैं। लेकिन अगर आप करते हैं Open As Smart Object, मान लीजिए आपने Open As Smart Object कर दिया, तो जैसे ही आप स्मार्ट ऑब्जेक्ट करते हैं तो देखो ये एक स्मार्ट ऑब्जेक्ट बन के आता है। देखो ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट बन के आया। अब इसका और उसका फर्क क्या है, स्मार्ट ऑब्जेक्ट बन के आने का क्या फर्क है, उसका क्या फर्क है, अब मैं वो भी आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। चलिए सबसे पहले मैं वैसे ही Open कर लेता हूँ नॉर्मली। नॉर्मल मैंने Open किया, देखिए यहाँ से ही मैंने Open किया नॉर्मल, और नॉर्मल Open करने के बाद मैंने इसको लेयर बना दिया क्योंकि मुझे बड़ा छोटा करना है इसको, और कंट्रोल टी दबाया। कंट्रोल टी दबाने के बाद देखिए यहाँ से मैंने इसको छोटा किया, ऐसे देखो यहाँ से मैंने छोटा किया, और छोटा करने के बाद एंटर किया, और फिर से मैंने कंट्रोल टी दबाया और फिर मैंने इसको बड़ा किया ऑल्ट दबाकर, और अब की बार देखो फिर मैंने इसको एंटर कर दिया। तो इसकी क्वालिटी थोड़ी ख़राब हो जाएगी। देखो अगर आप दो तीन बार ऐसा कर दें कंट्रोल टी, तो देखो ऐसे अगर आप यहाँ से दो तीन बार कर दें ऐसे, तो देखो इसकी क्वालिटी देखो ख़राब हो जाएगी। फिर कंट्रोल टी देखो ऐसे आप करें, अब देखो देखो इसकी क्वालिटी बहुत ख़राब हो जाएगी, डल क्वालिटी हो गई, बात समझे। देखो अगर आप थोड़ा सा जूम भी कर लें तो देखो आपको क्वालिटी बिल्कुल बेकार लग रही है, ठीक है। लेकिन अगर आप स्मार्ट ऑब्जेक्ट में Open करते हैं, स्मार्ट ऑब्जेक्ट में, चलिए मैं स्मार्ट ऑब्जेक्ट में Open कर लेता हूँ, Open As smart object, मैंने यहाँ से क्लिक किया और देखो यहाँ पर Open किया ऐसे। अब देखो इसकी क्वालिटी आप देख रहे हैं, अब इसकी क्वालिटी मैं कंट्रोल टी दबा रहा हूँ मैं, देखो ऐसे। अब इसको मैं कितनी बार भी छोटा बड़ा कर लूँ, देखो मैंने छोटा किया ऐसे, छोटा करने के बाद एंटर किया और फिर मैंने कंट्रोल टी दबाया और देखो फिर मैंने इसको बड़ा किया, देखो ऐसे, और फिर मैंने देखो ऐसे, फिर मैंने कंट्रोल टी दबाया, देखो ऐसे। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ पूरा करके, देखो ऐसे। और मैंने फिर इसको छोटा किया ऐसे, फिर कंट्रोल टी, ये देखो फिर कंट्रोल टी दबाया और अब की बार मैंने ऑल्ट दबा के फिर इसको बड़ा किया। अब देखो, अब आप एंटर करके देखें इसकी क्वालिटी ख़राब नहीं हुई, क्वालिटी वैसी की वैसी है जैसी क्वालिटी थी। तो स्मार्ट ऑब्जेक्ट क्या करता है, देखिए स्मार्ट ऑब्जेक्ट को आप छोटा बड़ा तो कर सकते हैं, लेकिन उसकी जो रियल प्रॉपर्टी है वो बैक हैंड में Save रखता है, दूसरी फाइल में Save रखता है। अगर इस पर डबल क्लिक करके जाओगे तो देखो ये बैक हैंड में Save रखता है, देखो यहाँ पर दूसरी फाइल में इसको Save रखेगा और आपको एक नई फाइल देगा जहाँ पर आप उसको, जैसे ग्रुप होता है ना, ग्रुप ग्रुप बना के देगा, ग्रुप के अंदर उसकी पूरी प्रॉपर्टी रहेंगी। तो स्मार्ट ऑब्जेक्ट का बहुत बड़ा फायदा है अगर आप ओरिजिनल फाइल को एडिट नहीं करना चाहते। चलो इसको Close करता हूं और आगे देखते हैं। अब चलते हैं देखो फाइल में। फाइल में जाने के बाद देखो अब है Open Recent. Open Recent चीज़ें वो हैं जो आपने अभी अभी रिसेंटली Open की हैं, वो यहाँ पर आपको दिखा देगा। किसी को भी आप क्लिक करके ऐसे और यहाँ पर खोल सकते हैं, Open रिसेंटली Open हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। इसके बाद देखो Close, अगर आप Close करते हैं देखो फाइल Close हो गई, ठीक है। अब आप Open करें फाइल, यहाँ से Open पे जाएँ और देखो यहाँ से Open कर ले फाइल, file Open कर ली, एक file Open हो गई। ऐसी आप और फाइलें Open करना चाहते हैं तो यहाँ से Open कर सकते हैं और फाइलें। देखो आपने यहाँ से ये file Open करी, कंट्रोल दबाकर आप मल्टीपल फाइल भी Open कर सकते हैं। कंट्रोल दबा के सबको सेलेक्ट किया और Open कर दिया, मैंने मल्टीपल File Open कर ली, देखो चार फाइलें Open हो गई। अब देखो यहाँ पर था Close, अब है Close All. Close All करेंगे, अभी हम Close करते हैं देखो एक ही फाइल Close होगी, लेकिन अगर हम Close All करते हैं तो सारी फाइलें Close हो जाएंगी, बात समझे। अब इसमें आता है, देखो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, पहले Open कर लेता हूँ, यहाँ पर Open, और सभी फाइलों को Open कर लेता हूँ ऐसे Open. और Open करने के बाद देखो यहाँ पर अब देखो मेरे पास एक फाइल ये है मॉर्निंग की और बाकी की तीन फाइलें भी हैं। तो फाइल में चलते हैं और यहाँ पे जाने के बाद देखते हैं Close Others. Close Others का मतलब है जो फाइल आपकी Open है वो तो Open रहेगी, इसके अलावा जितनी फाइलें खुली हुई हैं वो Close हो जाएंगी। मैं Close Others करूंगा तो देखो ये तो मॉर्निंग वाली तो खुली रह गई, बाकी की सब Close हो गई, बात समझ गए। इसके अलावा देखो यहाँ पर मिलता है close and go to the bridge. आप Close करते हैं और फिर उसके बाद Bridge में जाते हैं डायरेक्ट। अब देखो Bridge खुल जाएगा, अभी मैं इसको Close कर दे रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पर मैंने इसको Open कर लिया। अब चलते हैं आगे फाइल में, देखते हैं और कौन कौन से ऑप्शन हैं। Save, देखो Save कब करते हैं, Save हम जब करते हैं फाइल को जब हम अपना कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं। चलिए मैं एक अभी थोड़ा सा इस पर टेक्स्ट लिख के Save करके दिखाता हूँ। चलिए मैं इसको कंट्रोल जीरो दबा के थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ और यहाँ पर टेक्स्ट लिख देता हूँ। और टेक्स्ट लिखने के बाद मैंने यहाँ पर लिख दिया, देखो ऐसे, और बड़ा कर देते हैं थोड़ा सा, मैंने कर दिया फोर हंड्रेड, मैंने फोर हंड्रेड कर दिया, देखो फोर हंड्रेड साइज़ हो गया। और देखो इसको हमने, अब देखो इसको मैंने यहाँ रख दिया।
और यहाँ रखने के बाद इसका इसका मैंने कलर भी चेंज कर दिया। यहाँ पे डबल क्लिक किया इसके बाद टेक्स्ट के ऊपर और मैंने यहाँ से इसका कलर चेंज कर दिया। देखो ऐसे मैंने कलर चेंज कर दिया। और इसके बाद में यहाँ पर थोड़ा सा कोई और टेक्स्ट भी हम इसके नीचे लिख रहे हैं। इसको मैं कंट्रोल जे दबा रहा हूँ, कॉपी कर रहा हूँ और इसमें लिख देता हूँ अब की बार वाह क्या नज़ारा है। और इसको मैं थोड़ा इसको नीचे ले आता हूँ, देखो ऐसे, और इसको सेलेक्ट करके इसका साइज़ हमने कम कर दिया। तो अभी हमारा प्रोजेक्ट हो गया। अब हम इसको Save करना चाहते हैं, तो जैसे ही हम इसको Save करेंगे, Save यहाँ से जैसे ही हम Save करेंगे तो देखो अब ये उस फाइल में जो जो जेपीजी फाइल थी उसके ऊपर Save नहीं करेगा, क्योंकि हमने इसमें टेक्स्ट लिख दिया। तो ये Save As करेगा, नई फाइल के लिए कहेगा कि नई फाइल बनाइए और वो भी Photoshop की फाइल बनाइए। अगर आप इसको बाद में एडिट करना चाहते हैं टेक्स्ट को, जो ये टेक्स्ट आपने लिखा है इसको ऐसे ही रखना चाहते हैं जैसे ये लेयर्स जैसे हैं, जिस तरह से टेक्स्ट लिखा हुआ है, अगर आप ऐसे ही रखना चाहते हैं तो इसको PSD यानी Photoshop document में Save कर दीजिए और उसको बार बार वापस खोल के इसको एडिट कर सकते हो। तो हम अभी क्या करते हैं, यहाँ पर Save करते हैं File Menu में, और मैंने यहाँ पर मॉर्निंग डॉट पी एस डी ही रहने दिया और इसको Save कर दिया। तो देखो Save करते ही ये एक डायलॉग बॉक्स खुलता है और ये वार्निंग होती है कि ये जो है आपकी दूसरे जो वर्जन है, पुराने वर्जन, उसके लिए कंपेटेबल नहीं है। अगर आप कंपेटेबल करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर प्रेफरेंसेस, फाइल हैंडलिंग और फाइल कंपेटिबिलिटी में जाकर इसको करना पड़ेगा। अगर आप ये डायलॉग बॉक्स बार बार शो ना हो ये चाहते हैं, इसको नहीं शो कराना चाहते, तो डोंट शो अगेन पर क्लिक कर सकते हैं और इसको आप ओके कर दें। ओके करने के बाद फाइल आपकी Save हो जाएगी। तो देखो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, इसको मैं Close करता हूँ और Close करने के बाद में फाइल में Open करते हैं और Open करने के बाद देखो यहाँ पर देखो मॉर्निंग डॉट पी एस डी नाम से फाइल है आपके पास, इसको क्लिक करके Open करें। जैसे आप Open करेंगे तो आपके पास देखो दोनों टेक्स्ट की लेयर और बैकग्राउंड लेयर सब कुछ अलग-अलग मिल जाता है। इसको आप बाद में एडिट भी कर सकते हैं और आप इसको दोबारा से फाइल भी बना सकते हैं जैसे आप चाहें। लेकिन अगर आपने इसको एक बार जेपीजी बना दिया, एक्सपोर्ट कर दिया, तो ये सब चीज़ें एडिटिंग करने के लिए नहीं मिलती हैं, वो एक फाइनल फोटो बन जाता है। तो अब हम आगे देखते हैं। तो चलो फाइल में चलते हैं। तो फाइल में जाने के बाद देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, देखो Save का ऑप्शन हाईलाइट नहीं हो रहा, हाइड हो रहा है। वो क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर जो फाइल है ना, ये अपनी जो भी हमने चेंजेस किए हैं वो Save हो चुकी है। अब मैं कुछ चेंजेस करना चाह रहा हूँ। मैं जो ये जो है ना क्या नज़ारा है, वाह क्या नज़ारा है, इसको थोड़ा नीचे करना चाह रहा हूँ। ऐसे थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ, ऐसे यहाँ से ऐसे इतना नीचे करना चाह रहा हूँ। मैंने नीचे किया तो देखो यहाँ पर एक स्टार बना आ गया, देख रहे हैं आप ये ये स्टार जो बना रहा है, तो इसका मतलब ये है कि जो अभी चेंजेस किए हैं वो Save नहीं हुए हैं। अब इसको Save कर लीजिए तो देखो यहाँ पर आपको Save का ऑप्शन हाईलाइट हो गया। अब आप Save कर दीजिए। जैसे ही Save करेंगे तो Save होने के बाद देखो ये स्टार का ऑप्शन यहाँ से गायब हो गया, खत्म हो गया। अब देखो फिर Save का ऑप्शन हाईलाइट नहीं होगा, हाइड हो गया, क्योंकि ये जो चेंजेस थे वो Save हो चुके। लेकिन अगर आप इसको दोबारा से Save करना चाहते हैं किसी दूसरे नाम से, तो आप यहाँ से Save As कर सकते हैं। Save As आप कर दें। Save As करने के बाद क्या होगा, देखो अभी देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, मॉर्निंग डॉट पी एच डी। मैं यहाँ पर कुछ और लिख देता हूँ, गुड मॉर्निंग।
गुड मॉर्निंग, और मैं इसको Save करता हूँ। जैसे ही मैं Save करूँगा तो देखो क्या होगा, वो जो मॉर्निंग वाली फाइल थी वो तो अलग Save हो गई, लेकिन अब ये जो फाइल Save होकर खुल गई वो है गुड मॉर्निंग। यानी हमने जो फाइल Save, Save As की वो दूसरी फाइल Save हो गई गुड मॉर्निंग, और जो मॉर्निंग वाली फाइल थी वो अलग रह गई। देखो अभी मैं आपको Open करके दिखाता हूँ। तो देखो यहाँ पर देखो ये गुड मॉर्निंग वाली फाइल अलग हो गई और मॉर्निंग वाली अलग हो गई। अभी हम जो काम कर रहे हैं वो गुड मॉर्निंग पे कर रहे हैं, क्योंकि हमने Save As किया है ना, तो वो फाइल क्या होता है, Save As होकर वही फाइल खुल जाती है जिसको हमने Save As करना, गुड मॉर्निंग वाली फाइल खुल गई। अब इसमें चेंजेस करके फिर से वही सब चीज़ हम कर सकते हैं, फिर Save As कर सकते हैं। Save As कितनी बार करेंगे, जितनी भी ये बार आप करेंगे तो फाइल को Save As कर सकते हैं नए नए नाम से, और वो फाइल आपकी खुलती रहेगी। अब मैं इसको Close कर रहा हूँ, मैंने Close किया। अब हम फिर से फाइल Open करते हैं। अब देखो ये जो थी गुड मॉर्निंग वाली फाइल, इसको मैं डिलीट कर दे रहा हूँ, ठीक है, और जो मॉर्निंग वाली फाइल थी इसको खोल लेता हूँ। अब देखिए अब हम देखते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन है Save a Copy. ये Save a Copy क्या होता है? देखो Save a Copy ये होता है कि आप जितनी भी बार चेंजेस करते हैं उसकी एक नई फाइल Save होकर पीछे की तरफ बैक एंड में Save हो जाती है, और आपकी जो फाइल ओरिजिनल होती है वो खुली की खुली रहती है। जैसे मैंने Save a Copy किया इसको, और ये जो चेंजेस है इसको मैंने Save a Copy कर दिया, मैंने मॉर्निंग कॉपी नाम से देखो Save हो गया। मैं यहाँ पर ऐसे कर देता हूँ मॉर्निंग जीरो वन, ऐसे Save कर रहा हूँ, तो ये Save कर दिया। अब देखो यहाँ पर मॉर्निंग जीरो वन नहीं खुली, यहाँ पर मॉर्निंग वाली फाइल खुली हुई है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर इसको देखो ऊपर कर रहा हूँ, यहाँ पर मैंने यहाँ ऊपर कर दिया। अब मैं इसको फिर से Save a Copy कर रहा हूँ। Save a Copy कर, करके देखो यहाँ पर जैसे मैं Save a Copy करूँगा, अब देखो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, मॉर्निंग जीरो टू कर दिया, जीरो टू, और देखो यहाँ पर Save कर दिया। जैसे मैंने Save किया तो देखो मॉर्निंग वाली फाइल खुली हुई है, मॉर्निंग जीरो टू पीछे है। बात समझ गए? तो इसमें क्या होता है कि देखो अब आप यहाँ पर Open करके देख लें, दोनों फाइलों को Open कर लेते हैं। देखो मॉर्निंग वन एंड मॉर्निंग टू दोनों को Open करते हैं, तो देखो अब क्या होगा, यहाँ पर अलग अलग चेंजेस Save हो जाएंगे। देखो देखो इसमें मॉर्निंग टू में ये चेंजेस है और मॉर्निंग वन देखो यहाँ पर है, इसमें अलग चेंजेस है, उसमें अलग चेंजेस है। तो पीछे की तरफ आप फाइलों को Save करते जाएं और आपकी ओरिजिनल फाइल ऊपर खुली रहेगी। ये होता है Save a Copy, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं। तो देखो यहाँ पर आपको मिलता है Revert. Revert क्या होता है कि जहाँ तक आपने फाइल को Save किया होता है, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। देखो जैसे मान लीजिए ये देख रहे हैं आप मॉर्निंग वाली फाइल है, और ये जो चेंजेस हैं अभी आप देखें, इसको मैं यहाँ लाता हूँ इसे, और यहाँ ला के और इसको भी मैं यहाँ लाकर इसे रख देता हूँ। देखो ऐसे यहाँ लाया और देखो यहाँ लाया मैं इसे ऐसे, और यहाँ लाने के बाद फिर मैंने सोचा ये यहाँ नहीं भाई यहाँ लाते हैं, ऐसे यहाँ करते हैं, अच्छा ये भी नहीं, तो फिर मैंने थोड़े और चेंजेस कर दिए। गुड मॉर्निंग की जगह मैंने यहाँ पर कर दिया गुड इवनिंग कर दिया साहब, मैंने कर दिया गुड इवनिंग, मैंने गुड इवनिंग कर दिया। अब देखो गुड इवनिंग करने के बाद मैंने फिर से इसको यहाँ पे रखा, मतलब कई बार मैंने इसको चेंजेस कर दिए इसमें, कई बार चेंजेस करने के बाद में अब मैं देखता हूँ कि इसको अंडू करना शुरू करता हूँ। जैसे मैं अंडू करना शुरू करूँगा तो ये बहुत पीछे है मामला, मुझे नहीं पता कितनी में आगे निकला है, लेकिन मैंने अभी फाइल को Save नहीं किया है। तो अगर मैंने अभी फाइल को Save नहीं किया है तो एक ऑप्शन है Revert. Revert से हम वहाँ पहुँच जाएंगे जहाँ हमने लास्ट Save किया था।
जैसे हमने Revert किया तो हम वहां पहुंच जाते हैं जहां हमने लास्ट Save किया था। तो ये है Revert. चलिए हम आगे देखते हैं। तो चलिए गाइज अब हम Revert तक रहने देते हैं आज, और ये एक्सपोर्ट के लिए एक अलग ही ट्यूटोरियल बनाएंगे, इसमें सारी चीज़ें बताएंगे और उसके बाद फिर आगे देखेंगे कहाँ तक पूरा होता है। इस ट्यूटोरियल में इतना ही रहने देते हैं Revert तक, ठीक है गाइज। तो गाइज कैसा लगा आपको ट्यूटोरियल? अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और गाइज अगर कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। गाइज अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। गाइज अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए take care and bye bye.